दोस्तों, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि नंबर ब्लॉक करने के बाद आप लोग कॉल और मैसेज कैसे देख सकते हैं। अगर आप लोग किसी का नंबर ब्लॉक कर दिए हैं और वो आपको बार बार कॉल कर रहा है दोस्तों, और आप लोगों को बार बार मैसेज भेज रहा है, तो आप लोग जो है कॉल और मैसेज को कैसे आप लोग देख सकते हैं, मैसेज को आप लोग कैसे पढ़ सकते हैं, ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और जो मैं ये ट्रिक आप लोगों को बताने वाला हूँ वो सिर्फ Redmi Phone के लिए है, ठीक है। अगर आप लोग Redmi का मोबाइल यूज करते हैं तो आप लोग इसी तरह से देख सकते हैं नंबर ब्लॉक करने के बाद उसका कॉल और मैसेज, ठीक है। तो आप लोगों को नंबर ब्लॉक करने के बाद कॉल और मैसेज देखने के लिए सिंपल सा आप लोगों को यहाँ सिक्योरिटी में क्लिक कर देना है, ठीक है। आप लोगों को यहाँ सिक्योरिटी में क्लिक कर देना है। सिक्योरिटी में क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं नीचे में यहाँ पे ब्लॉक लिस्ट दिया गया है, ठीक है। आप लोगों को ब्लॉक लिस्ट में क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो है एसएमएस लिखा हुआ है और कॉल, ठीक है। अगर आप लोगों को मैसेज भेजेगा तो यहाँ एसएमएस में दिखेगा और अगर कॉल करेगा तो आप लोगों को कॉल में दिखेगा, ठीक है। कब कब क्या क्या मैसेज भेज रहा है, कब कब क्या क्या कॉल किस टाइम पे आ रहा है, आप लोग सारा कुछ यहाँ से देख सकते हैं नंबर ब्लॉक करने के बाद, ठीक है।